ओम शांती 15-9-2023 की साकार मुरली मीठे बच्चे तुम रुद्र ग्यान यग्य में बैठे हो। रुद्र शे बाबा तुम्हें जो सुनाते हैं वस सुनकर दूसरों को जरूर सुनाना है। प्राश्न बापने यग्य भी रचा है और मनुष्य भी यग्य रचते हैं दोनों में कौन सा मुख्य अंतर हैं। उत्तर मनुष्य रुद्र यग्य रचते हैं कि शांती हो अर्था तुम विनाश न हो। लेकिन बापने रुद्र यग्य रचा है कि इस यग्य से विनाश ज्वाला निकले और भारत स्वर्ग बने बाप के इस रुद्र ज्यान यग्य से तुम नर से नारायन अर्थात मनुष्य से देवता बन जाते हो उस यग्य से तो कोई भी प्राप्ति नहीं होती है गीत तुम्हारे बुलाने को जी चाहता है ओम शान्ती यह कितना मीठा गीत है और कितना अर्थ सहित है जो विशाल बुद्धी वाले होंगे वह अच्छी रीती समझ सकेंगे बुद्धी भी नमबर वार है ना उत्तम मद्यम कनश्ट होते हैं उत्तम मुद्धी वाले इसका अर्थ अच्छी रीती समझ सकते हैं तुम्हारे बुलाने को जी चाहता है यह कौन याद करते हैं बच्चे कौन से बच्चे बच्चे तो ढेर हैं जो ब्राम्हन बने हैं जो देवता थे जिन्होंने ही पूरे 84 जन में लिये हैं उन्होंने ही जास्ती बुलाया है वही शिव अत्वा सोमनात के मंदर की स्थापना करते हैं सिद्ध होता है हम जो पूज्य देवी देवता थे अभी पुजारी बने हैं बरोबर हम पूज्य थे फिर पुजारी बने तो सोमनात शिव की पूजा करते हैं रुद्र यग्ये बहुत रचते हैं रुद्र ज्यान यग्ये कभी नहीं रचते रुद्र यग्ये नाम रखते हैं अभी भी रुद्र यग्ये रच रहे हैं तुम बहुत अच्छा समझा सकते हो, रुद्र कौन है? क्या रुद्र ने कभी यग्य रचा था? कैसे रचा? फिर क्या उसकी सिद्धी हुई? यह तो कोई नहीं जानते? तुमको अभी ज्यान का तीसरा नेतर मिला है. परमपिता परमात्मा किस सिवाए ज्यान का तीसरा नेत कोई दे नहीं सकता. ज्यान सागर परमपिता परमात्मा को ही गाया जाता है. मनुष्य को ज्यान सागर नहीं कह सकते. अभी तुम जानते हो हमको दादे का वर्षा मिल रहा हैं, जिसको ही याद करते हैं कि बाबा आकर अविनाशी ज्यान रतनों का दान करो. फिर हम भी दान दे कर औरों को करेंगे बहुत सहज है सर्फ याद दिलाएंगे कि तुम्हारे तो दो बाप हैं भक्ती मार्ग में दो बाप हो जाते हैं सत्युक्त्रेता में लौकिक बाप ही होता है वहाँ वर्षा भी तुम इस समय के पुरुशार्त अनुसार पाते हों तो तुम बच्चों का मा था फिरना चाहिए ऐसी ऐसी जगह जाकर पूछना चाहिए कि रुद्र यग्य किस ने रचा था क्या रुद्र ग्यान यग्य है या रुद्र यग्य है असुल नाम है रुद्र ग्यान यग्य रुद्र तो है निराकार वह कैसे यग्य रचेगा जरूर शरीर धारण कर दक्ष प्रजापती का यग्य भी मनाते आते हैं, दिखाते हैं दक्ष प्रजापती यग्य में अश्यो को श्वाह करते हैं, घोडे को टुकडे टुकडे कर जलाते हैं, उनको दक्ष प्रजापती यग्य कहते हैं, यह तुम अभी जानते हो तो वहां लिखना चाहिए यह कौ कोई 500 निकालते। इस रुद्र ज्यानियग्य में तो तुम सारे स्वाहा होते हो। उसमें तो थोड़ा-थोड़ा पैसा निकाले। खट्टा करते हैं। फिर ब्रामन को दक्षडा मिलती है। यहां तो तुमको स्वाहा हो NAP पड़ता है। वहां स्वाहा होने की बात नहीं यहां बच्चे कहते हैं बाबा तनमंधन सहित मैं आता हूँ वहां ऐसे नहीं कहेंगे आहूती में कभी ऐसे नहीं डालेंगे आरतियादी होगी चंदा चीरा होगा बड़ो बड़ो से लेते हैं तुम बच्चे जानते हो इस रुद्रिग्यान यग्य से ही विनाश जवला प्रजलित हुई है, वह यग्य रचते हैं शांती के लिए, विनाश के लिए नहीं, वहां शांती का बड़ा आवाज करते हैं, शांती तो सारी दुनिया में चाहिए न, परमात्मा है शांती का सागर, तुम बच्चों को अर्थो समझाया जाता है, अकबार पढ़ते ह हो तो ख्याल चलना चाहिए, कैसे हम सब को समझाये, बाप जानते हैं कैसे बी के दुकान समाल रहे हैं, सेट का कौन सा दुकान अच्छा चलता है, कौन सा मैनेजर अच्छा है, वह तो गुड जाने, गुड की गोथरी जाने, यह ब्रम्मा है गोथरी, यह बड़ी रमनीक तो रुद्र ज्यान यग्य के लिए तो लिखा हुआ है इससे विनाश ज्वाला निकली वह यग्य करते हैं शांती के लिए यह है सच्चा सच्चा यग्य। उन ब्रामनों के तो अनिक सेठ होते हैं, यह तुम ब्रामनों का एक ही सेठ है, बाप है रुद्र, रुद्र बाप का हो, शिव का हो, सोमनात का हो, उसने ज्यान यग्य रचा है, जिसमें तुम बैठे हो, वह यग्य तो दो चार दिन चलेगा, तुम्हारा यह रुद्र ज्या बनने का यग्य वह तो ऐसे नहीं कहेंगे बाप बैट समझाते हैं कैसे उन्हों को सावधान करो बड़ों बड़ों को बोलो यह तुम जो यग्य रचते हो उसमें भूल है परमपिता परमात्म कल्प कल्प संगम पर आते हैं शास्त्रों में युगे युगे लिख दिया है य भूल कर दी है वैसे ही रुद्र यग्य रचते हैं वास्तों में रुद्र ग्यान यग्य है शिव का नाम है रुद्र उसने ही ग्यान यग्य रचा है जैसे इब्राहिम ने अपना इसलाम धर्म स्थापन किया बुद्ध ने बौधी धर्म स्थापन किया वैसे रुद्र का ह जिससे विनाश ज्वला प्रजलित होगी तो गोया वो लोग शांती के लिए यग्य रचते हैं अर्थात विनाश नहीं चाहते स्वर्ग की स्थापना के लिए नर्क का विनाश हो तो अच्छा ही है ना भारत है अविनाशी खंड जरूर भारत के मनुष्य संप्रदाय बहुत ज्यादा होने चाहिए आदी सनातन देवी देवता धर्म था उनको सारा कल्प हुआ है शास्त्रों में 33 करोड लिख दिया है परन्तु यह तो समझना यह तो समझाना चाहिए जरूर और धर्म वालों से देवता धर्म की आदम शमारी जास्ती होगी लेकिन वा कनवर्ट हो गए हैं तो कैसे निकले बहुत दी क्रिश्चन मुसल्मान आदी जाकर धेर बने हैं इसलिए थोड़ी संख्या हो जाती है यह भी ड्रामा है इसमें समझने की बड़ी विशाल बुद्धी चाहिए जब तक बुद्धी में ज्यान नहीं बैठा है तो सिर्फ अरपणमाय होने से क्या फायदा अरपणमाय तो धेर बनते हैं परन्तु जो अच्छी रिती धारना कर और कराते हैं प्रजा बनाते हैं वही अच्छा पद पा सकते हैं तो यह गीत एक्यूरेट है बुलाने को जी चाह भायत में थे अभी तो कोई कहां कोई कहां कनवर्ट हो गए हैं कई तो भारत से बाहर चले गए हैं नहीं तो वास्तों में भारत जैसा बड़े ते बड़ा तीर्थ और कोई है नहीं और सभी धर्म स्थापक जो हैं उन्हों को भी पावन बनाने के लिए भगवान को भारत म क्योंकि सब पतित है पावण मनाने वाला एक है यह तुम जानते हो तुम्हारे में भी नंबर्वार यथार्त रीती जान सकते हैं 네 तुम कहेंगे हम रुद्र ज्ञान यग्य में बैठे हैं ऐसा कोई यग्य होता है क्या जिसमें इतना समय बैठे हों क्या बैठ करते हों रुद्र जो ज्ञान सुनाते हैं वह सुनते ही रहते हों जहां तक रुद्र बाबा इस शरीर में सुनाते ही रहेंगे प्रजा पिता ब् ब्रह्म्हा की रात गाई हुई है सुक्ष में वतनवासी ब्रह्म्हा का थोड़े ही दिन और रात बनाएंगे वह तो सुक्ष में वतनवासी देवता है दिन और रात का प्रश्न यहां का है ब्रह्म्हा की रात माना पतित फिर वही पावन बनते हैं तो दिन होता है ब्रह्मा को भी पावन बनाने वाला वह एक सत गुरु है सत बाबा, सत टीचर, सत गुरु तीनों एकटे हैं पहले जरूर बाप के बच्चे होंगे फिर पद टीचर से पाएंगे नंबर वार है ना, यह भी बुद्धी में रहे तो कितनी खुशी रहे तुम पहले बेहद के बाप के थे, यहां आए हो पाट बजाने भक्ति मार्ग में बेहद के बाप को याद करते आए हो क्योंकि वह है स्वर्ग का राचाहिता, जरूर स्वर्ग की राजाई देने वाला होगा यह समझाना तो बड़ा सहज है, सेंसिबल ही समझा सकेंगे वास्तों में सेंसिबल तुम ब्रामण हो, तुम्हारे में जो अकलमंद है उनमें भी नंबर वार है दुनिया के अकलमंद भी नंबर वार है न, यहां भी जो सेंसिबल बनते जाएंगे वह जरूर अच्छा नंबर पाएंगे, हर एक अपनी दिल से पूछे हम कहां तक सेंसिबल बना हूँ जैसे बाबा मुरली चलाते हैं, वैसे वहां भी तुम्हारी मुरली चल सकती है तुम उन्हें समझाओ कि रुद्र यग्य और रुद्र ग्यान यग्य में रात दिन का फर्क है रुद्र ग्यान यग्य रचा तो उससे विनाश ज्वाला निकली, भारत स्वर्ग बना और यह फिर यग्य रचते हैं, विनाश ना हूँ, अर्थात स्वर्ग स्थापन ना हूँ, यह तो उल्टी बात हो गई तब तो बाबा कहते हैं, मैं इन सब का उद्धार करने आता हूँ रुद्र ग्यान यग्य रचता हूँ, तो तुम प्रतिया करते हूँ, बाबा हम आपसे सुनकर और सुनाएंगे अच्छा औरों को सुनाओ, पहले यहां तो रिपीट करो, घड़ी घड़ी रिपीट करो जो फिर कहां समझा सको फर्स्ट क्लास पॉइंट है, उस यग्य में तो जो तेलादी डालते हैं, मेरे रुद्र ग्यान यग्य में तो सारी पुरानी दुनिया की सामगरी स्वाहा हुई थी परन्तु यह सब बाते कोई की बुद्धी में अच्छी रिती, धारण नहीं होती बाप को याद नहीं करते हैं, तो बुद्धी का ताला नहीं खुलता बाबा कहते हैं, हम भी क्या करें? इस समय सबकी बुद्धी पतित है, उनको पावन बनाता हूँ जो मेरे को याद नहीं करते, उनमें धारणा नहीं हो सकती बुद्धी का ताला कैसे खुले याद से ही खुलेगा Most beloved बाप है उनकी बड़ी महिमा करते हैं शिवाबा की कितनी महिमा है शिव की पूजा भी होती है तो जरूर आता होगा न bigger organs क्या आकर करेंगे तो अब ब्रह्मा में आया हुआ हूँ तुम बच्चे बाप दादा के सामने बैठे हुए हूँ परन्तु देह अभिमान होने कारण इतना love बाप के लिए regard नहीं रहता direction पर मुश्किल चलते हैं एहंकार में आ जाते हैं बाप कहते हैं मैंने रहंकारी हूँ तुमको इतना एहंकार क्यों आता है बस समझते हैं मैं ही होश्यार हूँ इतना देह अभिमान आ जाता है अब कोई का पती मर जाता है तो उसकी देह खत्म हो गई बगी आत्मा निकल गई फिर ब्रामन में आत्मा को बुलाते हैं देह को तो नहीं बुलाते भावना रखते हैं तो भावना का भाड़ा मिलता है पती को याद करते रहे तो पती का साक्षतकार कर लेंगे बाबा साक्षतकार तो कराते हैं न ऐसे बहुतों का प्यार होता है आएगी तो आत्मा कोई का स्त्री में प्यार है तो भावना का भाणा मिल जाता है स्त्री को देख लेते हैं चीज ले आते हैं खुद उनको पहनाते हैं ऐसे बहुत कुछ होता आया है आगे बहुत विधी से खिलाते थे जैसे गणेश को अत्वनाना कादी को याद करते हैं तो साक्षतकार हो जाता है ऐसे बहुतों को हो सकता है परन्तु वह चाबी एक ही बाप के हाथ में है बाप कहते हैं यह साक्षतकार की बाते भी ड्रामा में नोंधी हुई है साक्षतकार कराया ड्रामा चला ठहरता नहीं है ड्रामा को भी अच्छी रीती जानना होता है अरे बाबा का तो अच्छी रीती रिगार्ड रखो बाप में इतना रिगार्ड प्यार रखना बड़ा मुश्किल समझते हैं समझते हैं वह तो निराकार है कहते हैं यह तो उनका रत है इनको हम क्या करेंगे हम तो निराकार को ही याद करेंगे अच्छा निराकार की गोद में जाकर दिखाओ निराकार साथ खाओ पीओ तुम इनके पास क्यों आते हो कहते हैं नहीं बाबा आप इसमें हो आपको ही इसमें विराजमान समझ चलते हैं यह बड़ा मुश्किल किसकी बुद्धी में रहता है ऐसे बहुत हैं जो गपोड़े लगाते हैं हमारा बाबा में बहुत प्यार है हम इतने घंटे बाबा को याद करते हैं बाबा कहते हैं मैं भी पूरा याद नहीं करता हूँ मैं तो एक ही सिकलदा बच्चा हूँ फिर भी मैं पुरुशार्थ बहुत करता हूँ अच्छा मीठे मीठे सिकलदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग रोहानी बाप की रोहानी बच्चों को नमस्ते हम रोहानी बच्चों की रोहानी मात पिता बाप दादा को यात प्यार, गुड मौनिंग और नमस्ते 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 धारणा के लिए मुख्यसार पहला अरपन होने के साथ साथ अपनी बुद्धी को विशाल बनाना है उच्छ पद के लिए अच्छी रिती धारना करनी और करानी है दूसरा बाप समान निरहंकारी बनना है एंकार छोड बाप से अती लव वरिगार्ड रखना है दे अभिमान में नहीं आना है वरदान मालिक बन करमेंद्रियों से कर्म कराने वाले कर्म योगी कर्म बंधन मुक्त भव मालिक बन कर्मेंद्रियों से कर्म कराने वाले कर्म योगी कर्म बंधन मुक्त भव ब्रामन जीवन कर्म बंधन का जीवन नहीं कर्म योगी जीवन है कर्मेंद्रियों के मालिक बन जो चाहे जैसे चाहे जितना समय कर्म करने चाहो वैसे करमेंद्रियों से कराते चलो तो ब्रामन सो फरिष्टा बन जाएंगे कर्म बंधन समाप्त हो जाएंगे यह देह सेवा के अर्थ मिली है कर्म बंधन के हिसाब किताब की जीवन समाप्त हुई पुरानी देह और देह की दुनिया का सम्मंद समाप्त हुआ इसलिए इसे मर जीवा जीवन कहते हैं स्लोगन दिलाराम के साथ का अनुभाव करना है तो साक्षीपन की इस्तिती में रहो दिलाराम के साथ का अनुभाव करना है तो साक्षीपन की इस्तिती में रहो अच्छा, ओम शान्ती बंद मेरे, हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाओं इन लहरों को दामन में भर जाओं आप दिश्टियों ही दे ते रहों बाबा